आज हम एक बहुत इंपॉर्टेंट सवाल पे डिस्कशन करेंगे और वो है kidney ट्रांसप्लांट। मैं हूं Dr Haresh Dodeja, nephrologist Fortis Mulund and Kalyan and in charge of dialysis and transplant. Kidney transplant उनको ज़रूरत होती है जिनकी दोनों kidney 90% से ज़्यादा ख़राब हो चुकी है और उनको अच्छा जीवन जीने के लिए डायलिसिस नहीं तो kidney ट्रांसप्लांट, ये दो ही उपाय है। कई लोगों को ट्रांसप्लांट की इच्छा होती है लेकिन उनके घर में कौन kidney दे सकता है या कौन नहीं दे सकता है इसकी जानकारी नहीं होती है और इस वजह से कई सालों तक वो डायलिसिस पर रहते हैं। लिविंग डोनर किडनी ट्रांसप्लांट माने घर में से, परिवार में से कोई एक अगर आपको kidney देने को तैयार है तो उनको हम कैसे असेस करते हैं कि कौन दे सकता है कौन नहीं दे सकता है। तो सबसे पहले हम ब्लड ग्रुप चेक करते हैं। ब्लड ग्रुप मैच हो तो बहुत आसान हो जाता है, हम उनको कंसिडर कर सकते हैं। लेकिन आज की डेट में ब्लड ग्रुप मैच नहीं हो तो भी हम आसानी से किडनी ट्रांसप्लांट कर सकते हैं। उसको हम एबीओ इनकॉम्पेटेबल ट्रांसप्लांट बोलते हैं। उसमें हमें थोड़ा और ट्रीटमेंट करना पड़ता है जिसकी वजह से थोड़ा और खर्चा होता है और थोड़ा इन्फेक्शन का रिस्क बढ़ जाता है क्योंकि हम आपकी इम्यूनिटी को थोड़ा और दबाते हैं। उसके बाद हम चेक करते हैं पेशेंट को कि वो हेल्दी इंडिविजुअल है क्या जो देना चाहता है। जैसे कि हम उनका हेल्थ चेकअप करते हैं, माने हम उनका शुगर चेक करते हैं, kidney profile, liver profile, X-ray, ECG, sonography, heart की जांच, ECG, 2D एको और कार्डियक फिटनेस, उसी तरह पेशाब की जांच, पेशाब में कुछ तकलीफ नहीं है और पेशाब की थैली में कुछ तकलीफ नहीं है। और उनका साइकेट्रिक इवैल्यूएशन करते हैं कि वो अपनी मर्जी से खुशी से आपको kidney देना चाहते हैं। ये सब चेक होने के बाद हम उनका मैचिंग देखते हैं, जैसे कि HLA टाइपिंग और क्रॉस मैचिंग बोलते हैं। HLA टाइपिंग माने आपका फिंगरप्रिंट जैसा होता है, वो ज़िंदगी में कभी बदलता नहीं है। आपको आपका HLA आधा माँ से और आधा पिताजी से मिलता है। तो जब हम मैचिंग करते हैं तो हम उसमें HLA A, B, D, R ऐसा तीन तरह का मैचिंग करते हैं और हम देखते हैं कितना मैचिंग होता है। अगेन आज की डेट में अगर मैचिंग अच्छा नहीं है तो भी हम आसानी से कर सकते हैं। उसमें बहुत छोटी मात्रा से रिस्क बढ़ता है और हमको थोड़ा एडिशनल दवाई देना पड़ता है तो खर्चा बढ़ता है। ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि आज कई ट्रांसप्लांट हस्बैंड वाइफ के बीच में होते हैं जिनमें खून का रिश्ता नहीं होता है, तो उनका HLA मैच नहीं होता है, लेकिन हम उनमें भी बहुत अच्छा रिजल्ट पा सकते हैं और इसलिए आजकल वो इम्पॉर्टेंट नहीं है। तीसरी होती है क्रॉस मैच। क्रॉस मैच माने जिसमें हम चेक करते हैं कि इस वक्त आपके शरीर में आपके डोनर के अगेंस्ट एंटीबॉडी है क्या, क्योंकि वो एंटीबॉडी आपके शरीर में kidney आने के बाद उससे लड़ने वाला है।
तो हमें वो एंटीबॉडी लेवल को एक मात्रा के नीचे ही रख के ट्रांसप्लांट करना है। अगर वो हाई है तो उसको क्रॉस मैच पॉजिटिव बोलते हैं, तो उसमें kidney फेल होने का रिस्क बहुत ज़्यादा हो जाता है, हमें आगे नहीं बढ़ना चाहिए। हम उसका इलाज करके उसको नीचे लाके फिर ट्रांसप्लांट कर सकते हैं। अगर फीमेल पेशेंट है जो kidney देने वाला है तो गायनेक इवैल्यूएशन होता है, उनका pap smear होता है, mammography होता है और उसके बाद हम ये मैचिंग करते हैं। अगर ये मैचिंग ठीक है तो हम उनका राइट kidney और लेफ्ट kidney का सेपरेट फंक्शन जांचते हैं, क्योंकि हमारे पास दो kidney, हम एक निकालने वाले हैं। हम ऐसा प्रिज्यूम करते हैं कि हम 50% kidney फंक्शन कम कर रहे हैं और आपको दे रहे हैं। कभी-कभी किसी इंसान में एक kidney 70% काम करता है, दूसरा 30। उस स्थिति में नॉर्मल kidney फंक्शन वाले से भी हम kidney नहीं ले सकते, क्योंकि अगर हमने 70 उसका निकाल दिया तो उसे नुकसान होगा और अगर 30 हमने आपको दिया तो आपको ज़्यादा फायदा नहीं होगा। इस वजह से हम डिफरेंशियल kidney फंक्शन चेक करते हैं और वो मिनिमम 35 टू 40 एक kidney का फंक्शन होना चाहिए जीएफआर, उसी बाद हम लेते हैं। उसके बाद लास्ट में हम एक टेस्ट करते हैं CT scan, जिससे हमें पता चलता है kidney की नस एक है, दो है, आर्टरी, वेन, एनाटॉमी हमें पता चलती है। तो इससे हमें सर्जरी प्लान करने को मिलता है। इससे हम डिसाइड कर सकते हैं, हम ओपन कर सकते हैं, लैब कर सकते हैं, रोबोटिक कर सकते हैं, नहीं कर सकते। उस हिसाब से हम टेस्टिंग करते हैं। ये वेरियस स्टेजेस में करते हैं ताकि कोई भी स्टेज पे रिपोर्ट खराब आए तो हम आगे का टेस्ट करके आपका नुकसान नहीं करें। तो इस तरह kidney डोनर जो होता है 18 साल से साठ पैंसठ साठ वाला दे सकता है लॉ के हिसाब से। कई बार हमने उससे ओल्डर डोनर को भी लिया है अगर वो तंदुरुस्त है और उसकी सब रिपोर्ट्स अच्छी है। हमने पेशेंट जिनको डायबिटीज होता है उन्हें नहीं लेते हैं क्योंकि उनको खुद को kidney डैमेज होने का रिस्क होता है। पेशेंट जिनको ब्लड प्रेशर होता है हम उन्हें भी अवॉइड करते हैं क्योंकि अगर उनका अनकंट्रोल ब्लड प्रेशर है, हाई ब्लड प्रेशर है तो उनको खुद को नुकसान हो सकता है। लेकिन अगर पेशेंट को एक छोटे डोज ब्लड प्रेशर की दवाई पे बीपी बहुत अच्छा कंट्रोल है कई सालों से और कोई भी एंड ऑर्गन डैमेज नहीं है, माने आई में kidney ब्लड प्रेशर का नुकसान नहीं है, हार्ट में ब्लड प्रेशर का नुकसान नहीं है, kidney में ब्लड प्रेशर का नुकसान नहीं है और उनका एज एल्डरली है, तो एक वक्त हम कंसीडर कर सकते हैं उनको as a border line donor. इसके अलावा पेशेंट तंदुरुस्त हो और पेशेंट अपनी मर्जी से दे रहा है और इसमें कोई पैसे का लेन देन नहीं है और कोई जोर ज़बरदस्ती नहीं है, ऐसे पेशेंट से फैमिली में से हम kidney ले सकते हैं। ये सब जांच करने के बाद उन्हें हर चीज़ का नफ़ा नुकसान बताने के बाद kidney ट्रांसप्लांट में भी रिस्क होती है, डोनर को भी रिस्क होती है, लेकिन वो बहुत कम मात्रा में होती है, 0.03 टू 0.05%। बट ये डोनर को बताना जरूरी है, डोनर के साथ उसके परिवार को बताना जरूरी है। ये सब करके ही हम आगे बढ़ते हैं kidney ट्रांसप्लांट के लिए। Thank you.